बहुत सुंदर उदाहरण भक्त लोग देते हैं। जो लोग साधना कर रहे हैं, भक्ति कर रहे हैं, तो उनके मन में कभी-कभी एक निराशा होती है, हम इतने दिन से भक्ति कर रहे हैं और भक्ति का जो फल है वो हमको नहीं दिखाई पड़ रहा, प्रकट होता हुआ नहीं दिख रहा। तो इस संबंध में भक्त बताते हैं कि देखिए, बथुआ एक साग होता है, उसके बीज को आप गर्मी में बो दीजिए, कितना भी पानी दीजिए, वह फलीभूत नहीं होता, लेकिन समय आने पर, नहीं जाड़ा आने पर वो अपने आप खूब सारा उगने लगता है। उसी प्रकार से हाँ, अगर बीज दिए ही नहीं रहेंगे तो कुछ नहीं उगेगा। तो इस समय Hare Krishna मंत्र है और इसको बीज मंत्र कहते भी हैं। तो आप ये भगवान के प्रेम का बीज है और ये हम अगर जप जपते रहते हैं, बेसिकली अपने हृदय में बोते रहते हैं, बोल रहे हैं, कान से सुन रहे हैं, बीज आरोपित हो रहा है हृदय में, तो एक समय में आकर के कालांतर में जैसा भगवान चाहेंगे ये प्रेम रूपी फल के रूप में फलीभूत होगा। प्रभुपाद बहुत सिंपल बात संबंध में कहते हैं कि देखिए, व्यक्ति को, एक योगी भी इस जगत में इंद्रिय के तर्पण को त्यागता है, अर्थात इंद्रिय तृप्ति को त्यागता है, क्योंकि वह उसके फ्लिकरिंग नेचर को देखता है। मतलब कुछ समय के लिए है और बस कुछ क्षणों के लिए वह चली जाएगी, लेकिन शास्त्र सुन करके उसकी दृष्टि असीमित आध्यात्मिक सुख की तरफ रहती है। तभी वो इस जगत की छोटी छोटी चीज़ों को, प्रलोभनों को त्याग पाएगा और धैर्यपूर्वक उस समय की प्रतीक्षा करता है जब भगवान अपने भक्ति के सुख को प्रकट करने के लिए प्रसन्न हो। तो बथुआ जरूर उगेगा, मतलब भगवत प्रेम जरूर प्राप्त होगा जो भक्ति में आया है, लेकिन धैर्यपूर्वक उसको करते रहना होगा। Okay, so Hare Krishna, thank you.